अस्सलाम वालेकुम। चलिए आज के इस वीडियो की शुरुआत करते हैं और आज के इस वीडियो में हम लोग समझते हैं आप लोगों के टेंथ क्लास के दरख्शा का बुक का जो चैप्टर नंबर फोर है जि, जिसका नाम है katihuishakh, इस चैप्टर के ऑल क्वेश्चन आंसर को। इस चैप्टर के राइटर कौन है, मुसन्निफ़, वो है qamarjahan. ठीक है, हालांकि इस चैप्टर को मैं आप लोगों को ऑलरेडी पढ़ा चुकी हूँ, इस कंटेंट को पढ़ा चुकी हूँ। इसी चैनल के प्लेलिस्ट में है उर्दू दरख्शा टेन के नाम से वो प्लेलिस्ट सेव है, वहाँ से जाकर आप लोग इस चैप्टर को पढ़ सकते हैं। इस वीडियो में सिर्फ क्वेश्चन आंसर होगा। इस चैप्टर के जितने भी क्वेश्चन क्वेश्चन आप लोगों के बुक में दिया हुआ है उन सभी क्वेश्चन को हम लोग एक ही वीडियो में कंप्लीट करेंगे। ठीक है, तो चलिए आप लोग ध्यान से देखिएगा और समझिएगा। चलिए,
हाँ, तो यहाँ पर ध्यान दीजिए, आप लोगों का स्टार्ट होता है मुख्तसर तरीन सवालात से, यानी कि अति लघु उत्तरीय प्रश्न से। जो आप लोगों का सबसे पहला सवाल है वो ये है कि qamarjahan की पैदाइश कब हुई। ठीक है, यानी कि वो किस डेट को पैदा हुई, डेट ऑफ बर्थ बताना है। ठीक है, तो यहाँ पर देखिए जवाब लिखा है qamarjahan उन्नीस सौ इक्यावन या फिर बावन ईस्वी में पैदा हुई। ठीक है, उन्नीस सौ इक्यावन या फिर बावन। ठीक है, अगर ऑप्शन में आता है उन्नीस सौ इक्यावन तो उसको लगा दीजिएगा, या फिर उन्नीस सौ बावन आता है तो उसको लगा दीजिएगा, दोनों एक साथ कभी नहीं देगा। ठीक है, दूसरा सवाल देखिए, दूसरा सवाल है qamarjahan के वालिद का नाम क्या था, यानी कि उनके पिताजी का क्या नाम था, फादर नेम बताना है। ठीक है, तो उनके वालिद का नाम सैयद अताउल हक था। ठीक है, उनके पिताजी का क्या नाम था, सैयद अताउल हक। तो ये हो गया आप लोगों का आंसर। आगे बढ़िए तीसरे सवाल की तरफ। जो तीसरा सवाल है वो ये है कि qamarjahan का पैदाइशी ताल्लुक सूबा बिहार के किस ज़िले से है। क्वेश्चन के कहने का मतलब ये है कि qamarjahan की पैदाइश ताल्लुक सूबा बिहार के किस डिस्ट्रिक्ट से है, यानी कि वो बिहार के किस ज़िला, किस डिस्ट्रिक्ट में पैदा हुई। ठीक है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, qamarjahan की पैदाइशी ताल्लुक सूबा बिहार के ज़िला समस्तीपुर से है, यानी कि बिहार का ज़िला समस्तीपुर में पैदा हुई हैं वो। ठीक है, चार नंबर सवाल है qamarjahan का कौन सा अफसाना आपके निसाब में शामिल है, यानी कि qamarjahan का कौन सा कहानी, कौन सा अफसाना आप लोगों के बुक में पढ़ना है। ठीक है, कौन सा बुक आ, मतलब कौन सा कहानी आप लोगों के बुक में है, तो उनका अफसाना katihuishakh आप लोगों के निसाब में शामिल है, आप लोगों के बुक में है। ठीक है, पांचवा सवाल है qamarjahan किस यूनिवर्सिटी में उस्ताद है, qamarjahan जो है वो किस यूनिवर्सिटी में टीचर है, तो वो भागलपुर यूनिवर्सिटी में उर्दू के उस्ताद हैं। ठीक है, तो ये हो गया आप लोगों का आंसर। अगला सवाल देखिए, स्टार्ट होता है अब मुख्तसर सवालात, यानी कि लघु उत्तरीय प्रश्न। ठीक है, इसमें जो आप लोगों का सबसे पहला सवाल है वो ये है कि qamarjahan की हालात ज़िंदगी पर पांच जुमले लिखिए। ठीक है, qamarjahan के बारे में, उनकी हालात व ज़िंदगी के बारे में पांच सेंटेंस लिखना है। ठीक है, तो देखिए जवाब लिखा है qamarjahan Samastipur ज़िला के एक गांव बुजुर्ग द्वार में उन्नीस सौ इक्यावन ईस्वी में पैदा हुई और बुजुर्ग द्वार ही उनका आबाई वतन है। qamarjahan के वालिद का नाम सैयद अताउल हक था। ठीक है, देखिए कितना अच्छा तरीके से लिखा है कि qamarjahan Samastipur ज़िला के एक गांव बुजुर्ग द्वार में पैदा हुई उन्नीस सौ इक्यावन ईस्वी में और उनका आबाई वतन बुजुर्ग द्वार ही था। और qamarjahan के वालिद का नाम क्या था, सैयद अताउल हक। गाँव में सैयद अताउल हक का ख़ानदान तालीम याफ्ता था, घर के लोग खुद भी तालीम याफ्ता थे। और इल्म व अदब से दिलचस्पी भी रखते थे। qamarjahan भी इब्तदाई तालीम हासिल करने के बाद पटना आ गई और यहीं इंटर से पीएचडी तक पटना यूनिवर्सिटी में तालीम हासिल किया। ठीक है, qamarjahan भी इब्तदाई तालीम हासिल करने के बाद कहाँ गई? पटना आ गई और वहीं से इंटर से पीएचडी तक पटना यूनिवर्सिटी से तालीम हासिल की। उर्दू, उर्दू से फ़ितरी लगाव होने के बावजूद होने की वजह से तालिब इल्मी के ज़माने से ही वो अफसाना निगारी शुरू कर दी। उनका उर्दू से ज़्यादा लगाव था और उर्दू से लगाव होने की वजह से वो बचपन से ही तालिब इल्मी, तालिब इल्मी के ज़माने से ही क्या करने लगी, अफसाना लिखना स्टार्ट कर दी, कहानी लिखना स्टार्ट कर दी। ठीक है, अब दूसरा सवाल है कि qamarjahan की तसानीफ़ की फ़ुर्सत मौजू के एतबार से लिखिए। यहाँ पर आप लोगों को qamarjahan की तसानीफ़ यानी कि उनके क्रिएशंस के बारे में बताना है कि वो क्या-क्या लिखी है। ठीक है, तो देखिए यहाँ पर जवाब लिखा है, qamarjahan अगर एक तरफ अफसाना निगार है तो दूसरी तरफ तनकीद निगार भी है। देख रहे हैं qamarjahan जो है वो अफसाना निगार है, ठीक है, बात सही है, वो एक अफसाना निगार है यानी कि कहानी लिखने वाली है, लेकिन दूसरी तरफ वो तनकीद निगार भी हैं। मैं आप लोगों को बता चुकी हूँ तनकीद किसे कहते हैं। तनकीद का मतलब होता है सही और गलत की जांच परख करना। ठीक है, और जो सही गलत की जांच परख करता है, उसमें सुधारता है, उसी को बोला जाता है तनकीद निगार। ठीक है, तो ये एक तरफ से अफसाना निगार भी है और दूसरी तरफ वो तनकीद निगार भी है, और इसलिए उन्होंने दोनों असनाफ में अपनी तसानीफ़ पेश की है और इसीलिए वो अफसाना निगार की हैसियत से अफसाना भी लिखी, यानी कि कहानी भी लिखी, और तनकीद निगार की हैसियत से उन्होंने तनकीद भी लिखा है। ठीक है, उन, उसकी भी किताबें लिखी हैं। आगे पढ़िए, अफसानों में उनके तीन अफसानवी मजमुए हैं जो इस तरह हैं। अफसाना में यानी कि कहानी में उन्होंने तीन कहानी की किताब लिखे हैं, जैसे कि यहाँ पर दे दिया है नाम। पहला है चारागर, जिसकी अशात जो जिसको प्रकाशित किया गया है उन्नीस सौ तिरासी ईस्वी में। ठीक है, चारागर जो है ये इनके कहानी का किताब है, ठीक है, जो कि उन्नीस सौ तिरासी ईस्वी में प्रकाशित किया गया। दूसरा है अजनबी चेहरे, ये भी कहानी का ही किताब है जो उन्नीस सौ इक्यानवे ईस्वी में प्रकाशित किया गया। तीसरा है याद नगर, जो अभी प्रकाशित होने वाला है। ठीक है, अब बात करते हैं qamarjahan की तनकीदी तसनीफ़ात, इनके दर्ज ज़ैल हैं। ठीक है, तनकीदी यानी कि तनकीदी में तनकीद में उन्होंने कुछ क्रिएशंस किया है, जिसमें पहला है अख्तर शीरानी की जिनसी व रूमानी शायरी, दूसरा है मुअय्यार, तीसरा है कलाम अब्दुल्ला हाफिज़ मशकीपुरी, चौथा है हर्फ आगही वगैरह। उनका कलमी सफ़र अभी जारी है। ठीक है, तो ये हो गया आप लोगों का qamarjahan के क्रिएशंस के बारे में। अब तीसरा सवाल देखिए, qamarjahan की तालीम व तदरीस के बारे में मुख्तसरन बयान करना है। qamarjahan की तालीम, उनकी शिक्षा के बारे में आप लोगों को लिखना है। तो इसका जवाब देखिए, qamarjahan ने अपने आबाई गांव बुजुर्ग द्वार में ही इब्तदाई तालीम हासिल किया। qamarjahan जो है अपनी गांव में ही क्या की, इब्तदाई तालीम, शुरुआती शिक्षा ली और फिर आला तालीम के लिए वो पटना आ गई। आगे की तालीम करने के लिए, तालीम और तरबियत लेने के लिए कहाँ गई, वो पटना आ गई और पटना यूनिवर्सिटी के मगध महिला कॉलेज में दाखिला लिया और वहीं से इंटर और इंटर उर्दू ऑनर्स किया और पटना यूनिवर्सिटी से उर्दू में एमए और पीएचडी भी किया।
और सुंदरवती महिला कॉलेज भागलपुर भागलपुर से लेक्चरर की हैसियत से अपनी मुलाज़मत का आगाज़ किया। फिर उनका तबादला भागलपुर यूनिवर्सिटी के शिबा उर्दू में हो गया और तरक्की करके वह सदर शिबा उर्दू के अहदे तक उर्दू के अहदे तक पहुँची। तदरीसी खदमात के साथ आप अफसाना निगारी भी करती रहीं, चुनांचा आपकी कई अफसानी मजमू और तनक़ीदी किताबें भी शाये हो चुकी हैं। ठीक है, तो ये हो गया qamar Jahan की तालीम व तदरीस के बारे में जो कि लिखा जा चुका है। चार नंबर देखिए सवाल है कि उर्दू के किसी पांच ख़वातीन अफसानों निगार अफसाना निगारों के नाम लिखिए। यानी कि उर्दू के कोई पांच ख़वातीन, पांच औरत का नाम लिखना है जो कि अफसाना निगार हैं, कहानी लिखने वाली हैं। ठीक है, तो इसको कैसे लिखेंगे, देखिए इसका आंसर भी है, आप लोग टेंशन नहीं लीजिए। यहाँ से इसका जवाब यहाँ पर है, देखिए यहाँ पर है पांच ख़वातीन उर्दू अफसाना निगार के नाम हस्ब ज़ैल है, यानी कि नीचे दिया गया है। पहला है qamar Jahan, दूसरा है शमीम अफ़ज़ा कमर, दूसरा है शकीला अख्तर, तीसरा है इस्मत चुग़ताई और पांचवा है निगार अज़ीम। ये पांच क्या हो गया, ख़वातीन अफसाना निगार के नाम हो गए। ठीक है, आगे बढ़िए। अब बात आती है तवील सवालात की, जिसमें आप लोगों को लंबा लंबा आंसर लिखना होता है पंद्रह बीस सेंटेंस में। ठीक है, तो इसमें जो सबसे पहला सवाल है वो ये है कि qamar Jahan के अफसानों के मौज़ूआत पर रोशनी डालिए। ठीक है, अफसा qamar Jahan जो है उनके अफसाना के मौज़ूआत टॉपिक्स पर आप लोगों को रोशनी डालना है कि वो किस तरह के अफसाने लिखा करती हैं और उनका अफसाना किस तरह का होता है। ठीक है, उनके अफसाने को पॉइंट बनाकर, टॉपिक बनाकर ये बताना है कि qamar Jahan किस तरह से अफसाने लिखती हैं और कैसा होता है उनका अफसाना। ठीक है, तो देखिए इसका जवाब लिखा है यहाँ पर कि qamar Jahan के अफसानों की मौज़ूआत जदीद दौर से मुताल्लिक़ है, चुनान चूँकि वह ख़ुद भी मौजूदा अहद की एक नुमाइंदा अफसाना निगार है, इसलिए वह अपनी तख्लीक़ात में अपने अहद की आईनादारी करती हैं। कोई भी फ़नकार अपने मुआशरे के आम लोगों से ज़हनी सतह पर निस्बतन बुलंद और हसास होता है। बहुत अच्छी, बिल्कुल इसी तरह सिंपल आप लोगों को लिखना है। ठीक है, यही वजह है कि अपने समाज के हालात व कवायफ़ को अपनी तख्लीक़ात में पेश करता है। अपने तख्लीक़ात में ज़माने की आईनादारी की दो सूरतें होती हुई हुई होती हैं। एक यह कि मुआशरे की हालात व कवायफ़ को फ़नकार अपनी तख्लीक़ात के ज़रिए पेश करता है और दूसरी आ, दूसरी है दूसरी सूरत यह है कि फ़नकार की पेश पेशकश और तख्लीक़ात का मुताला करके समाज भी उससे बहुत कुछ सीखता है और नए समाज की तश्कील उसी नहज पर होती है और नई नस्ल उससे मुतासिर होती है। ठीक है, हिंदुस्तानी समाज में भी मुख्तलिफ़ अहद में ज़माने की हालात जैसे भी रहे। ठीक है, जिस तरह ये लिखा है उस तरह आप लोगों को लिख देना है। ठीक है, इसमें उनकी अफसाना निगारी पर बात, उनकी अफसाने को टॉपिक बनाकर लिखना है। ठीक है, तो मुख्तलिफ़ अहद में फ़नकारों ने अपनी तख्लीक़ात में उस उस दौर की हालात की अक्कासी की, मसलन ज़मींदाराना और जागीरदाराना अहद की तख्लीक़ात उसी समाज की तर्जुमानी करती हुई नज़र आती हैं और तहरीक जदोजहद आज़ादी की तख्लीक़ात में अंग्रेज़ों की मुखालिफत और नफ़रत की झलक साफ़ नज़र आती है। इसी तरह इसी तरह तरक्की पसंद तहरीक के ज़माने में अदब में इस तरह की ख़यालात का गलबा नज़र आती है। इसी तरह आज़ादी हिंद और तक़सीम मुल्क के ज़माने में अफ़सानवी निगारशात में आज़ादी और तक़सीम मुल्क से पैदा शुदा हालात की अक्कासी नज़र आती है। ठीक है, ये आप लोगों के जो है ना अफसाना निगार है जो qamar Jahan, उनकी अफसानवी, अफसानों के बारे में लिखा गया है और अफसाना को टॉपिक बनाया गया है कि किस तरह का अफसाना लिखा जाना चाहिए। ठीक है, तो आज़ादी के बाद मुल्की हालात बहुत हद तक बद, बदल चुके थे, इसलिए इस दौर के अफसानों में बदले हुए हालात में आज़ाद हिंदुस्तान की नई तस्वीरें मिलती हैं। आज ज़माना बद, बहुत बदल चुका है। हम इक्कीसवीं सदी में कंप्यूटर और इंटरनेट के दौर में सांस ले रहे हैं। आज का समाज मादा परस्ती का शिकार है, अखलाकी कदरों का ज़वाल हो रहा है। चुनांचा आज का फ़नकार अपनी ही चीज़ों को अपनी तख्लीक़ात का मौज़ू बनाता है। ठीक है, तो इस तरह आप लोगों को लिख, ठीक है, आप चाहेंगे तो इसको छोटा भी कर कर लिख सकते हैं, नहीं तो जितना लंबा चौड़ा दिया उतना भी आप लिख सकते हैं। लेकिन अगर आप इसको काट छाट कर छोटा करना चाहते हैं तो आप लोग खुद से भी छोटा कर कर लिख सकते हैं। आगे बढ़िए, qamar Jahan के अफसानों के मौज़ूआत भी मौजूदा दौर के मादी हालात से अख़ज़ करदा हैं, यानी मादा परस्ती का ग़ुलबा, अखलाकी कदरों का ज़वाल, तेज़ रफ़्तार ज़िंदगी में तरक्की की दौड़ वगैरह। qamar Jahan के अफसानों के मौज़ूआत में यह फ़ितरी बात भी है कि हर फ़नकार अपने अहद के हालात से ही अपनी तख्लीक के मौज़ूआत मुतअय्यिन करता है। qamar Jahan की मौज़ूआत भी इसी नौईयत की है। ठीक है, तो ये हो गया इतना लंबा आंसर। ठीक है, आप लोग चाहेंगे तो इतना लंबा लिख सकते हैं, नहीं तो अपने से काट छाट कर आप लोग छोटा भी कर सकते हैं। वैसे मैं आप लोगों को पढ़ कर बता दे रही हूँ कि लफ्ज़ों को पढ़ने में दिक्कत ना हो और प्रोनाउंसिएशन आप अच्छा उसका कर सकें। ठीक है, और प्रोनाउंसिएशन की गलती किससे नहीं होती है, मुझसे भी हो जाती है कभी कभी। ठीक है, तो आगे बढ़िए। दूसरा सवाल है कि कहानी का उन्वान kati hui shakh क्यों है, वाज़ेह कीजिए। ठीक है, कहानी का जो उन्वान है वो यानी कि टाइटल जो है वो kati hui shakh क्यों रखा गया है, इसका मतलब इसको वाज़ेह करना है, बताना है, खुलासा करना है। ठीक है, तो देखिए जवाब यहाँ से स्टार्ट है कि qamar Jahan के शामिल निसाब अफसाने का उन्वान, qamar Jahan के शामिल निसाब अफसाने का उन्वान kati hui shakh है। फ़िक्री एतबार से यह एक एक कामयाब अफसाना है। ठीक है, एक कामयाब अफसाना है। इस अफसाने में कहानी का मवाद मौजूदा दौर के मुआशरती पस मंज़र से लिया गया है, इसलिए कहानी अपने मौजू के एतबार से बिल्कुल इसमें बामुसम्मी है। ठीक है, इक्कीसवीं सदी में साइंसदा साइंस और यहाँ पर देखिए ये टेक्नोलॉजी होना चाहिए, यहाँ पर टे होना चाहिए, गलत लिखा गया है। टेक्नोलॉजी तरक्की, टेक्नोलॉजी की तरक्की, इंटरनेट की ईजाद ने माहौल को जिस तरह मादा परस्त और इंसानी ज़िंदगी को जिस तरह तेज़ रफ्तार बना दिया है, जिससे हिंदुस्तान मुआशरा भी पूरी तरह मुतासिर हुआ है। इस उस उसके नतीजे में हिंदुस्तानी मुआशरे में भी तरह तरह के मसाइल पैदा हो रहे हैं। ठीक है, हिंदुस्तान के एक मिनट, हाँ, हिंदुस्तान के इसी बदलते हुए मसाइल को qamarjahan ने अपने अफसानों का मौजू बनाया है और उनका ज़ेर निसाब अफसाना katihuishakh भी उसी नौईयत का उन्वान है, ठीक है, जिसमें हिंदुस्तानी समाज का एक फ़र्द मादी तरक्की की ख्वाहिश तरक्की की ख्वाहिश लिए ख्वाहिश के लिए खलीजी ममालिक का सफ़र करता है और रात दिन की मेहनत से खौफ खूब दौलत कमाता है, लेकिन दौलत कमाने के बावजूद वह समाजी तौर पर अपनी तहज़ीब और मुआशरे से कट कर रह जाता है और ज़हनी कर्ब वाज़ीत का शिकार हो जाता है, ठीक है। देखिए ये katihuishakh, सवाल यही नहीं कि इसका katihuishakh नाम क्यों रखा गया है, ठीक है, आप लोगों को और बेहतर समझ में आएगा जब आप इसके इस चैप्टर को पढ़ेंगे, कंटेंट को पढ़ेंगे। मैं इसको ऑलरेडी इस चैप्टर को पढ़ा चुकी हूँ, सारा कहानी बता चुकी हूँ, और जब आप उसको देखेंगे ना तो आप लोगों को सब कुछ समझ में आ जाएगा कि katihuishakh इस चैप्टर का नाम क्यों रखा गया है। तो आप लोग इसी चैनल के प्लेलिस्ट में जाकर देखेंगे ना तो उर्दू दरख्शा 10 के नाम से प्लेलिस्ट सेव है। क्या नाम है? उर्दू दरख्शा 10, ठीक है, उर्दू दरख्शा 10। आप लोग जाकर वहाँ प्लेलिस्ट में देखेंगे तो वहाँ पर मिल जाएगा, वहाँ से आप लोग इसकी आप देख सकते हैं चैप्टर को जब मैं पढ़ाई हूँ। और यहाँ पर आप लोगों को हो सकता है कि कम समझ में आए, लेकिन फिर भी मैं आप लोगों को बता दे रही हूँ कि इसमें जो है ना, इस कहानी का जो टाइटल है वो इसलिए katihuishakh रखा गया है क्योंकि इसमें जो एक बूढ़े इंसान, मतलब एक नौजवान की बात की जा रही है। वो जो नौजवान रहता है वो मतलब सारी दुनिया की सैर करना चाहता है, बाहर की दुनिया को देखना चाहता है, खूब पैसे कमाना चाहता है और इसी लालच में अपने माँ बाप को छोड़कर बीमारी की हालत में अपने दोस्तों को छोड़कर दूसरे शहर में चला जाता है, दूसरे कंट्री में चला जाता है, ठीक है। और वहाँ पर जाकर तो पैसा कमाता है, वहाँ पर 4-5 साल रहता है, लेकिन जब वो पैसा कमा लेता है तब उस उन सारी चीज़ों से उसका मन भर जाता है, ठीक है। तब उसको एहसास होता है कि जो बाहर की दुनिया होती है वो सिर्फ टेक्नोलॉजी में ही लगी हुई है, कोई किसी से किसी का मतलब नहीं है, ठीक है। और वो तब उसको एहसास होता है कि मुझे अब घर जाना चाहिए। लेकिन जब वो नौजवान अपने घर वापस आता है अपने माँ बाप के पास, तो उसके माँ बाप की भी खुद नहीं समझ पाते हैं कि ये मेरा बेटा है, मतलब पहचान ही नहीं पाते हैं। और वहीं पर उसकी माँ सामने बैठी रहती है खटिए पर, ठीक है, वो भी ताकती रहती है कि यही मेरा बेटा है, ठीक है। सभी लोगों को इस हालत में छोड़कर वो चला गया रहता है कि सब लोग उसको, उस नौजवान को भूल गए रहते हैं, ठीक है। अब, अब वो फिर से वही, क्या बोला जाता है, वही मोह और वही प्यार पाना चाहता है जो कि उसको कभी नहीं मिल सकता। वही इस कहानी का टाइटल दिया गया है katihuishakh, क्योंकि जब किसी पेड़ से, किसी दरख्त से शाख को काट दिया जाता है, यानी कि टहनी को काट दिया जाता है, तो उसको वापस नहीं जोड़ा जा सकता। बिल्कुल उसी तरह इस कहानी में पेश किया गया है कि जिस तरह वो जो नौजवान है अपने घर को, अपने माँ बाप को छोड़कर चला गया दूसरे जगह में, दूसरे जगह पर, दूसरे शहर में, और फिर जब वापस आया और फिर वही वो प्यार पाना चाहता है, वही मोह और वही चाह अपने माँ बाप से पाना चाहता है, तो वो उसको नहीं मिल पाता है, क्योंकि वो रिश्ता तोड़ कर गया था। और जब रिश्ता टूट जाता है तो बिल्कुल katihuishakh की तरह हो जाता है जो कि जुड़ नहीं सकता, ठीक है। और वही चीज़ इसमें लंबा चौड़ा बताया गया है, आप लोग चाहें तो इसको पूरा भी लिख सकते हैं, ठीक है। बाकी वही बात की गई है।
अब डायरेक्ट हम लोग आते हैं चैप्टर नंबर थ्री, सॉरी सवाल नंबर थ्री पर, ठीक है। तो जो तीसरा सवाल है वो ये है कि महाजिर अदब की इस्तिलाह से आप क्या समझते हैं, क्या ज़ेर निसाब अफसाना इस ज़ुमरे में है? मुदल्लल जवाब दीजिए। यहाँ पर अब सवाल पूछ रहा है कि बताइए मुहाजिर अदब किसे कहते हैं, महाजिर अदब किसे कहते हैं। महाजिर अदब को हिंदी में बोलते हैं अप्रवासी साहित्य, ठीक है। तो अप्रवासी साहित्य किसे कहते हैं आप लोगों को बताना है। तो देखिए यहाँ पर जवाब तो दे ही दिया है ऑलरेडी। देखिए जवाब में क्या लिखा है, जदीद दौर की अदबी इस्तिलाहात में से एक इस्तिलाह महाजिर अदब भी है जिसका लुग़वी मानी हिजरत करने वाली अदब के हैं। यानी कि महाजिर अदब उसे कहते हैं जो हिजरत करने वाली अदब होती है, यानी कि एक जगह से दूसरी जगह ट्रांसफ़र होती रहती है, ठीक है, उसी को बोला जाता है महाजिर अदब। लेकिन महाजिर अदब इस्तिलाह में एक वसी तर अदबी नज़रिया की शक्ल में तस्लीम किया जाता है, ठीक है। यानी कि जो महाजिर अदब है इसको व्यापक साहित्य के रूप में के नज़रिए से तस्लीम किया जाता है, जिसकी कई शक्लें हैं, ठीक है। ये जो महाजिर अदब है ये कई शक्लों में, कई रूपों में फैला हुआ है। एक शक्ल यह है कि दीगर ज़ुबानों की इस्तिलाहात मादी मादरी ज़ुबान व अदब में शामिल कर लेना है, ठीक है। यानी कि ये कई शक्लों में फैला हुआ है महाजिर अदब, लेकिन इसकी एक शक्ल, एक रूप यह भी ये है कि जो दीगर ज़ुबान है, अदर ज़ुबान है, अदर लैंग्वेज है, दूसरी भाषा है, ठीक है, उस अदर लैंग्वेज को अपने माधुरी ज़ुबान में, अपने मदर टंग में क्या कर लेना, शामिल कर लेना, ठीक है। इसकी भी दो सूरतें होती हैं, दूसरे ज़ुबान को अपने मदर टंग में, अपने मादरी मातृभाषा में क्या कर लेना, शामिल कर लेने कर लेने में दो सूरतें होती हैं। पहली सूरत ये होती है कि यह किसी ज़ुबान के अल्फाज को ठीक उसी तरह इस्तेमाल कर लेना जैसे वह पहले था और अपनी मादरी ज़ुबान का हिस्सा बना बना लेना, ठीक है। तो पहली सूरत ये है कि जो दूसरा भाषा है, दूसरे भाषा के लफ्ज़ों को, अल्फाजों को बिल्कुल ठीक हूबहू उसी तरह अपने ज़ुबान में, अपनी मातृभाषा में यूज़ कर लेना और अपनी मातृभाषा, अपनी मादरी ज़ुबान का क्या बना लेना, हिस्सा बना लेना, ठीक है। और दूसरी सूरत ये होती है कि किसी ज़ुबान के लफ्ज़ के जुज़वी तरमीम के साथ सूरत बदल कर इस्तेमाल कर लेना या लिसानी सतह पर मुमकिन है, ठीक है। तो दूसरी सूरत ये होती है कि कोई दूसरी भाषा है, अदर लैंग्वेज है, उसके लफ्ज़ों को जुज़वी तरमीम और उसकी मतलब कुछ सूरत बदल दिया जाता है काट छाट कर, ठीक है, उसको चेंज कर कर थोड़ा अपने तरीके से सुधार कर अपना अलग रूप देकर क्या किया जाता है, अपने मदर टंग में यूज़ किया जाता है, ठीक है। तो ये दो सूरतें होती हैं। आगे पढ़िए, वैसे महाजिर अदब किसी दूसरी ज़ुबान के नज़रियात व ख़यालात अपने अदब में फ़न के तौर पर इस्तेमाल कर लेना कर लेने को कहते हैं। तो देखिए यहाँ पर बताया गया कि महाजिर अदब जो होता है वो किसी दूसरी ज़ुबान, दूसरी भाषा के नज़रियात व ख़यालात, ठीक है, को अपने अदब में, अपनी ज़ुबान में, अपनी मातृभाषा में फ़न के तौर पर क्या कर लेना, इस्तेमाल कर लेना, यूज़ कर लेना मुहाजिर अदब कहलाता है। जैसे कि दूसरा लैंग्वेज है, दूसरी भाषा है, कोई अदर लैंग्वेज है, वो किस तरह बोला जाता है, उसके नज़रियात और ख़यालात को अपने भाषा में क्या कर लेना, इस्तेमाल कर लेना, यूज़ कर लेना, उसी को बोला जाता है मुहाजिर अदब। अब आप लोग समझ गए होंगे। इसकी भी दो सूरतें हैं। पहली सूरत यह है कि दूसरी ज़ुबान की अदबी, एक मिनट, अदबी तख्लीक का अपनी ज़ुबान में तर्जुमा कर लेना। इस सूरत में हम दूसरी अदबियात को उसके फ़न के साथ समझने के, एक मिनट, के लायक हो जाते हैं, उसको समझने के लायक हो जाते हैं। ठीक है, ठीक है, तो दूसरी ज़ुबान को, दूसरी भाषा को अपने मदर टंग में लाने के दो सूरतें होती है। पहले तो हूबहू बिल्कुल उसी तरह भा, उसी दूसरी भाषा में जिस तरह लफ्ज़ों को बोला बोला जाता है, बिल्कुल उसी तरह उस लफ्ज़ों को अपने भाषा में लाकर यूज़ कीजिए। या फिर दूसरी भाषा, दूसरे, दूसरा सूरत ये हो सकता है कि उस दूसरी भाषा में बोली जाने वाली जो लफ्ज़ है उसको थोड़ा काट छाट कर और उसकी सूरत बदल कर अपने भाषा में यूज़ कीजिए। ठीक है, और यहाँ पर देखिए आगे है, तर्जमा की शक्ल में हम इस नज़रिए को मुस्तआर लेते हैं जो हमारे अदब की मुस्तकिल हिस्सा बन जा बन सकती है। दूसरी शक्ल यह है कि हम दीगर अदबियात का मुताला करके उसके अफ़कार व नज़रियात को अपनी ज़ुबान में शामिल कर लेते हैं। इस सूरत में रफ्ता रफ्ता वो अफ़कार व नज़रियात हमारे अदब के हिस्से बन जाते हैं। ज़ेर निसाब अफसाना katihuishakh जो है वह जुज़वी तौर पर मुहाजिर अदब के ज़ुमरे में आता है। ठीक है, तो ये हो गया आप लोगों का आंसर। अब जल्दी जल्दी आ, सवाल नंबर चार देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर है कि कहानी के मरकज़ी किरदार की ज़हनी व वजदानी कैफियत को इख्तसार में लिखिए। इस कहानी का जो मरकज़ी मेन किरदार है उसकी ज़हनी वजदानी कैफियत को लिखना है। ठीक है, तो इसका, इस कहानी का katihuishakh का मेन किरदार जो है वो एक नौजवान है। ठीक है, वैसे हम लोग पहले जवाब को देखते हैं कि ज़ेर निसाब अफसाना katihuishakh का मरकज़ी किरदार हिंदुस्तानी मुआशरे का एक ऐसा नौजवान है जो नहायत जदोजहद से तस्लीम तालीम हासिल करने के बाद अपने ज़ईफ़ वालिदीन को छोड़कर दुन, दुनियावी खुशहाली की तलाश में खलीजी ममालिक का सफ़र करता है। ठीक है, इसमें ये बताया जा रहा है कि katihuishakh का जो मरकज़ी किरदार है वो एक नौजवान है जो कि तालीम हासिल करने के बाद अपने ज़ईफ़ बूढ़े वालिद वालिदीन अपने माता पिता यानी कि मदर एंड फादर को छोड़कर दुनियावी खुशहाली को, दुनिया को देखने में, ठीक है, देखने की लालच में छोड़कर और सफ़र करने चला जाता है, दूसरे कंट्री में चला जाता है। सफ़र में जाने के लिए जब वो हवाई अड्डे तक पहुंचता है तो शानदार मुस्तकबिल के तस्वुर में खो जाता है। अब उसे हिंदुस्तानी मुआशरे की ज़िंदगी एक कुएँ के मेंढक की तरह लगती है। जब वो हवाई जहाज़ पर सवार होता है, हो जाता है और एयर होस्टेस जब उसके सामने मुस्कुराहट के साथ खाना पेश करती है तो उसे वह जन्नत की हूर तस्लीम कर लेता है।
और खाना को मन वसलऊ समझता है। वह अपनी खुशकिस्मती पर नाज करने लगता है, लेकिन अगले ही लम्हा जब वही एयर होस्टेस दूसरे मुसाफिर को भी इसी दिलनवाज़ मुस्कुराहट के साथ खाना पेश करती है तो उसका नशा चूर हो जाता है और जदीद तहज़ीब की अय्यारी व मुलमा साजी को वह महसूस कर लेता है। इस हकीकत का अदराक भी कर लेता है कि एयर होस्टेस की मुस्कुराहट जलवाए आम की, एक मिनट, जलवाए आम की हैसियत रखती है। देखिए यहाँ पर एक मिनट, हैसियत रखती है। ठीक, आगे देखिए, आगे मैं पढ़ देती हूँ आप लोगों का। आगे लिखा है कि फिर वह नौजवान अपने मतलूबा मुल्क में पहुंचकर मुलाजमत शुरू कर दिया। जो मैं आप लोगों को कहानी बताई ना, बस वही इसमें आप लोगों को लिख दिया गया है। मैं आप लोगों को बता चुकी हूँ कि वो जो नौजवान था उसको दुनिया देखने का बहुत शौक़ था, वो दूसरे जगह दूसरे देशों में घूमना चाहता था और इसीलिए वो अपने ज़ईफ़ माँ बाप, अपने बूढ़े माँ बाप को बीमारी की हालत में छोड़कर ही अपने दोस्तों से जुदा होकर, अपने घर वालों को छोड़कर और दूसरे शहर, दूसरे कंट्री चला जाता है, दूसरी दुनिया में। और फिर वहाँ पर जो नौजवान अपने मतलूबा मुल्क पहुँचता है, यानी कि वो अपने शहर, दूसरे शहर में पहुँचता है, तो वहाँ पर जाकर वो मुलाजमत करता है, यानी कि वहाँ पर जाकर वो जॉब करता है। ठीक है, और जॉब करता है और सब रोज़ की जान अफसानी से मुख्तसर मुद्दत में दुनिया की सारी आराइश फ़राहम कर लेता है। और वो दूसरे शहर में, दूसरी दुनिया में वो बहुत दिनों तक रहता है, चार पाँच साल तक वहाँ पर रहता है और सारी आराइश फ़राहम कर लेता है। हर एक एक चीज़ जो उसको शौक़ था देखने का, हर चीज़ देख लेता है। ठीक है, और किसी चीज़ की उसके पास कमी नहीं रहती। उसी दौरान एक दिन उसे अपने मुस्तस्ना ज़िंदगी का एहसास हुआ और उसने महसूस किया कि वह दौलत की होश में रफ्ता रफ्ता अपने अहल व अयाल से कुटता जा रहा है। अपने बच्चों से बात करते हुए उसे हफ्तों गुजर जाता है, यहाँ तक कि उसके बाप का इंतकाल की जब ख़बर मिली तो जनाजे में शिरकत तो दूर की बात है, वह उस गम को खुलकर रो भी नहीं सका। यह मादी ज़िंदगी की सितम ज़रीफ़ी थी कि वह अपने जज्बात का खुलकर इजहार भी नहीं कर सकता था। उस नौजवान के पास दुनियावी ज़िंदगी के तमाम तर असबाब राहत व ऐश मौजूद थे, लेकिन अगर किसी चीज़ की कमी थी तो वह खुशी और सुकून की कमी थी। यहाँ तक कि जब वह नौजवान हिंदुस्तान वापस लौटा तो उसका वह घर जहाँ उसने बचपन गुजारा था, उस दर व दीवार से उसे जज्बाती मोहब्बत थी, उस घर में उसे अजनबियत का एहसास हुआ और उसने और उसने इस हकीकत को तस्लीम कर लिया कि उसकी शख्सियत एक kati hui shakh के मानंद है जो अपने जड़ से कट कर अपनी असलियत को असलियत को खो चुका है। ठीक है, अपनी असलियत को यहाँ पर खो चुका है। ठीक है।
तो ये था आप लोगों का kati hui shakh नाम के चैप्टर का ऑल क्वेश्चन आंसर, जिसको आप लोग एक एक कर कर देख लिए और समझ भी लिए। अगर कोई भी कंफ्यूजन हो आप हमें कमेंट कर कर पूछ सकते हैं। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक शेयर तो बनता है, वीडियोस को लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए अपने पड़ोसियों के पास, अपने दोस्तों के पास। और हाँ, अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा ताकि जो भी मैं वीडियो अपलोड करूँ आप तक सबसे पहले पहुँचे। तो फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।